हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए Flaming Farm प्रोजेक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ। Flaming Farm is a unique proprietary deflationary yield farming protocol. यहाँ पे अगर प्रोजेक्ट के कंसेप्ट की बात करूँ तो वो बहुत ही यूनिक एंड अमेजिंग कंसेप्ट है। तो यहाँ पे अगर उनके टोकन की बात करूँ तो यहाँ पे जो उनके प्री माइन टोकन है वो है ओनली टेन थाउजेंड टोकन, और यहाँ पे ऑलरेडी अभी उनका टोकन सेल चल रहा है। तो यहाँ पे आपके पास में मौका है कि आप यहाँ पे सबसे कम रेट में टोकन को बाय कर सकते हैं। और उसके अलावा यहाँ पे अगर प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे उनका खुद का यहाँ पे स्वैप आने वाला है, जैसे यूनिस्वैप है वैसे ही यहाँ पे आने वाला है फ्लेमिंग स्वैप। तो ये पूरा प्रोजेक्ट कैसे वर्क करता है, कैसे आप यहाँ पे टोकन को बाय कर सकते हैं, उन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। चलिए अब हम आ गए हैं वेबसाइट के ऊपर। तो प्रोजेक्ट के रिलेटेड सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको वन बाय वन चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले इंट्रोडक्शन दे देता हूँ Flaming Farm प्रोजेक्ट के बारे में। यहाँ पे अगर वेबसाइट की बात करूँ तो आप चेकआउट कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे लिखा है Flaming Farm is a unique proprietary deflationary yield farming protocol. यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे अभी उनका प्रीसेल ऑलरेडी लाइव हो चुका है, जिसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके अलावा यहाँ पे आपको उनके टेलीग्राम ग्रुप का ऑप्शन मिल जाता है, तो इसको आप जरूर ज्वाइन कर लेना, तो उनका जो भी लेटेस्ट अपडेट वगैरह होगा या फिर अगर आपका कुछ भी डाउट हो तो आप डायरेक्टली उनसे बात करके सॉल्व कर सकते हैं। और उसके बाद में नीचे यहाँ पे आपको उनका टोकन कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस देखने के लिए मिल जाता है, जिसके बारे में मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो उनका टोकन सेल स्टेज है वो है प्राइवेट सेल और पब्लिक सेल। यहाँ पे अगर प्राइवेट सेल की बात करूँ तो जो हार्ड कैप है वो है थ्री हंड्रेड ई टी एच का, और पब्लिक सेल की बात करूँ तो यहाँ पे जो हार्ड कैप है वो है सिक्स हंड्रेड ई टी एच का। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे बेसिकली Flaming Farm है क्या, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे अगर Flaming Farm की बात करूँ तो आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा है Flaming Farm introduces a deflationary protocol into the yield farming equation to help the control inflation. Inflation is a serious concern in the market at this time. जैसे कि आप लोगों को पता है कि यहाँ पे अगर करंट सिचुएशन की बात करूँ तो यहाँ पे जो inflation है वो बहुत ही बड़ा यहाँ पे सीरियस मैटर है। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है first generation platform now realise that this method of monetary issuance leaves the market unbalanced, yet they have no way to correct the issue. When you combine this scenario with the market speculative nature, it's easy to see the potential for run-up sales and token inflation. उसके बाद में यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे जो एफ फार्म है यानी कि Flaming Farm, वो यहाँ पे ये जो इश्यूज है उसको यहाँ पे कैसे करेक्ट करेगा। आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है the system continuously monitors its liquidity pool and adjust the circulating supply of F farm tokens when it's determined that it's necessary to shore up the prices. This system supports the ETH, USDT and DAI pools at this time. Developers stated that the protocol begins with a 2.5% burn. From that the system moves according to the situation. यानी कि गाइस यहाँ पे इनिशियल स्टेज पे जो सपोर्टेड कॉइन होंगे वो होंगे ETH, USDT and DAI। और उसके अलावा यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे उन लोगों ने जो परसेंटेज रखा है वो है 2.5% burn. उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको बेसिकली इसकी हिस्ट्री क्या है उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे जो उनका फ्लेमिंग स्वैप है वो भी यहाँ पे आने वाला है। और यहाँ पे जो फ्लेमिंग स्वैप है उसका यहाँ पे इंटरफेस कैसे होगा तो वो भी आप यहाँ पे इमेज के थ्रू चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनके जो टोकन है उसके बारे में डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पे उन लोगों ने जो टोकन टोटल है उसमें से 40% रखा है उन लोगों ने प्री सेल के लिए, 25% को रखा है उन लोगों ने प्राइवेट सेल के लिए, 25% को रखा है यूनिस्वैप लिक्विडिटी के लिए, 5% को रखा है टोकन टीम टोकन के लिए और जो 5% है उसको रखा है यहाँ पे डेवलपमेंट के लिए। आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे लिखा है टोकन्स प्रीमाइंड, जैसे कि मैंने आपको बताया वो बहुत ही मिनिमम है जो कि है ओनली 10,000। यहाँ पे जो टोकन का सिंबल है वो है एफ फार्म। यहाँ पे कॉस्ट ऑफ टोकन आप चेकआउट कर सकते हैं वो है 0.12 ETH to 0.16 ETH। यहाँ पे आप परचेस कैसे कर सकते हैं तो वो आप यहाँ पे ETH के थ्रू कर सकते हैं। टोटल हार्ड कैपिटल की बात करो तो वो है 900 ETH। Private sale hard cap जैसे कि मैंने आपको बताया वो है 300, प्री सेल हार्ड कैप जो कि है 600 ETH। जो उनका लिस्टिंग प्राइस है वो है 0.19 ETH। Burning rate वो जैसे कि मैंने आपको बताया आप यहाँ पे जितनी भी बार टोकन को ट्रांसफर करोगे यहाँ पे जो मिनिमम यहाँ पे परसेंटेज रखा है वो है 2.5 और उसके बाद में वो एडजस्ट किया जाएगा सप्लाई को इंक्रीज करने के लिए। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका सिंपल सा रोड मैप देखने के लिए मिल जाता है। और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो उन लोगों ने यहाँ पे अपने फंड को कैसे अलोकेट किया है वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। ये जैसे कि मैंने आपको बताया private sale 25%, pre sale 40%, initial Uniswap liquidity 25%, team के लिए 5% और प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के लिए रखा है 5%। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनके टीम मेंबर्स के बारे में पता चल जाएगा। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो उनका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है उसको उन लोगों ने ऑलरेडी यहाँ पे ऑडिट कराया हुआ है। अगर आप यहाँ पे मैं आपको ऑडिट के ऊपर लेके चलता हूँ तो आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे उनका आपको ब्लॉक ऑडिट रिपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, उनका जो ब्लॉक ऑडिट रिपोर्ट है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। इसका भी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो यहाँ पे अगर आप चाहो तो इसको डिटेल में आप चेक कर सकते हैं। तो अभी फिलहाल के लिए मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में गाइज अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनकी ऑफिशियल टेलीग्राम और ट्विटर कम्युनिटी ज्वाइन करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया इसको आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। तो अब मैं आपको लेके चलता हूँ उनके टेलीग्राम के ऊपर और आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे जो उनका प्रीसेल है वो ऑलरेडी यहाँ पे लाइव हो चुका है। यहाँ पे जो ड्यूरेशन है वो है 10 डेज के लिए और आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे कैसे आप टोकन को बाय कर सकते हैं तो वो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली जो आपको ETH है वो आपको ये वाले वॉलेट एड्रेस के ऊपर सेंड कर देना है और उसके बाद में गाइस यहाँ पे जितने भी ETH आपने सेंड किया होंगे उसके अगेंस्ट में रेट के हिसाब से आपको यहाँ पे जो भी टोकन होंगे वो आपको यहाँ पे वापस मिल जाएंगे। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। इसके अलावा यहाँ पे अगर टोकन अलोकेशन की बात करूँ तो वो जैसे कि मैंने आपको बताया अगर यहाँ पे प्रीसेल प्राइस की बात करूँ तो वो है 0.16 ETH। Purchase limit जो है वो है मैक्सिमम 20 ETH का और बाकी सब मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं अगर यहाँ पे Flaming Farm प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे जो उनका कंसेप्ट है वो बहुत ही यूनिक एंड अमेजिंग कंसेप्ट है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि अभी यहाँ पे उनका टोकन सेल चल रहा है, तो अगर आप चाहो तो उनके टोकन को आप ज़रूर बाय कर सकते हैं।